और भाई क्या हाल है, तो ये है Redmi K20 Pro के लिए लेटेस्ट VoltageOS का 2.5 ऑफिशियल अपडेट। और भाई इसको मैं ऑलमोस्ट दो दिन से ट्राई कर रहा हूँ। अब थोड़ा सा टाइम की कमी है मेरे पास इस महीने के अंदर, आप बोल सकते हो, क्योंकि मेरे को घर का काम करवाना है भाई, तो उस वजह से वीडियोस थोड़े से कम आएंगे, तो थोड़ा मैनेज कर लेना। सबसे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो भाई प्लीज सब्सक्राइब कर सकते हो, it's a request. और सबसे पहले अबाउट फोन पेज में आपको मिलेगा एंड्रॉइड वर्जन 13 VoltageOS का typical logo and VoltageOS version है 2.5 ऑफिशियल अपडेट। उसके बाद आपको यहाँ पर मई 2023 का एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा। एल्केमी कर्नल है जो कि आपका मई 6 से अपडेटेड है और सिलनिक स्टेटस आपका यहाँ पे आपको एनफोर्सिंग मिलेगा। बिल्ड डेट भी आपको मई 6 मिल जाती है। और नेक्स्ट टी रेक्स रोम के ऊपर मोस्ट प्रोबेबली मैं वीडियो देने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले अगर हम इसका स्टॉक कैमरा देखते हैं तो ये आपको ग्रेफीन ओएस का कैमरा देखने को मिलेगा, जिसमें क्यूआर कोड्स वगैरह के ये जो है ऑप्शंस आपको शो करेगा। उसके बाद अगर आप L M C eight point four try करना चाहते हो तो ये भाई परफेक्टली वर्किंग है, कोई भी मोड यहाँ पे आपका क्रैश नहीं करेगा। ऑलमोस्ट सभी चीजें यहाँ पे वर्किंग है, आप चेकआउट कर सकते हो। तो इस कैमरा को आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, वीडियो चैनल के ऊपर है। और अगर आप क्विक सेटिंग पैनल को पुल डाउन करते हो, माइनर सा स्टटरिंग आपको यहाँ पे स्टिल देखने को मिल जाता है। अगर आप फर्स्ट टाइम के लिए इसको जो है यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हो, बिल्कुल माइनर सा जो है स्टटरिंग होता है। बट ओवरऑल अगर आप देखोगे तो एक्सपीरियंस काफी अच्छा रहेगा। इवन अगर आप ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड देखना चाहते हो तो वो काफी ज्यादा अच्छी है। रोम काफी रिस्पॉन्सिव है, एनिमेशंस काफी स्मूथ आपको मिलेंगे एज you can see. तो कुछ ऐसा ओवरऑल एक्सपीरियंस मिलेगा। रिसेंट्स मेन्यू आपको कुछ ऐसा मिलेगा, क्लियर ऑल का ऑप्शन है। और लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर जो है गूगल कार्ड्स नहीं मिलता क्योंकि रोम बिना जी एप्स के है, तो जी एप्स आप अपने अकॉर्डिंगली ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पे डबल टैप टू जो है स्लीप का ऑप्शन आपको मिलेगा। काफी सारे ऑप्शंस ऐड हो चुके हैं, लाइक जेस्चर के लिए एक्शन आप सेट कर सकते हो, कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। और यहाँ पे ना आप डिसेबल कर सकते हो टॉर्च वगैरह को शेक करके। और यहाँ पे इंटेंसिटी का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, हॉट सीट बैकग्राउंड है। और ये क्विक स्पेस के लिए ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे जो कि थोड़ा सा मिनिमलिस्टिक आपको मिलेगा। और ये ऐप ड्रॉअर के ऑप्शंस है, रिसेंट्स में देख सकते हो काफी सारे ऑप्शंस आ चुके हैं। और मिसलेनियस में भी आपको जो है टन्स ऑफ फीचर्स देखने को मिलेंगे। बाकी हिडन एंड प्रोटेक्टेड एप्स आप ट्राई कर सकते हो और कुछ ऐसा आप जो है मिनिमलिस्टिक लुक यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, एट अ ग्लांस बोल सकते हो, या फिर आप इसको क्विक स्पेस वगैरह भी बोल सकते हो, जैसा इसके जो है लॉन्चर सेटिंग के अंदर लिखा है। अब अगर आप सेटिंग के अंदर जाओगे तो ऐप्स में आपको मैं दिखाता हूं। तो सबसे पहले हम जो है इंटरनेट एंड नेटवर्क के अंदर चलेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा फोर्स एलटी कैरियर एग्रीगेशन का। तो यहाँ पे आप जो है इसको इनेबल कर सकते हो, ये ऑलमोस्ट सभी रोम्स के अंदर आ चुका है। उसके बाद ऐप्स में पैरेलल स्पेस रहेगा। पावर हब के अंदर जो चेंजेस है वो सारे के सारे सेम है भाई। ऑलमोस्ट हमने 2.4 के अंदर भी चीजें चेकआउट की हैं, सबके सब चेंजेस सेम मिलेंगे। मैं इसके ऊपर टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। और ये बैटरी का यूसेज है, स्लीप मोड आपको मिलेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको यहाँ पर मी साउंड इनहेंसर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे क्लियर स्पीकर पर है, वॉल्यूम कंट्रोल्स है। डिस्प्ले के अंदर लाइव डिस्प्ले का ऑप्शन है जिसमें कलर कैलिब्रेशन, पिक्चर एडजस्टमेंट तो नहीं मिलता, प्रिवेंटल एक्सीडेंटल वेकअप है और यहाँ पे कलर्स के ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। बाकी टैप टू वेक है उसके बाद यहाँ पे डीसी डिमिंग और एचबीएम दोनों रहेंगे। और वॉलपेपर एंड स्टाइल की बात करें तो यहाँ पे जो है आपको शॉर्टकट्स का ऑप्शन मिल जाता है जो कि परफेक्टली वर्किंग है। और यहाँ पे शॉर्टकट्स भी आप कस्टमाइज कर सकते हो लॉक स्क्रीन के अंदर। उसके बाद आपको जो है कस्टम थीम्ड आइकॉन मिल जाएंगे जिसमें लॉन आइकॉन्स का भी आई थिंक सपोर्ट है। और यहाँ पे आपको जो है ये कलर आइकॉन पैक चेंज करने के लिए ऑप्शन मिलेंगे, बाकी जो है फॉन्ट्स आप चेंज कर सकते हो। और ये जो आपको यहाँ पर वॉलपेपर मिलता है ये बाय डिफॉल्ट है। फेस अनलॉक एंड फिंगरप्रिंट और ऐप लॉक तीनों रहेंगे। और स्पीड मैं चेक करवा देता हूँ भाई, कुछ ऐसी स्पीड आपको मिलेगी। थोड़ी सी स्क्रीन ऑफ के साथ ना आपको स्लो फील हो सकती है, बट स्क्रीन ऑन के साथ जो स्पीड है वो अच्छी है। बट इसका जो एनिमेशन है ना यहाँ पे जो ये आपको एफओडी का एनिमेशन मिलता है ये थोड़ा सा आपको यहाँ पर लैगी फील हो सकता है, बट अनलॉकिंग एनिमेशन स्मूथ है। और मैं आपको स्क्रीन ऑफ के साथ एक बार चेक करवा देता हूँ। तो ओवरऑल जो चीजें हैं वो काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है भाई। और यहाँ पे आपको जेस्चर नेविगेशन के अंदर टू बटन मिसिंग मिलेगा, पिल की लेंथ रेडियस और यहाँ पे जो है हैप्टिक फीडबैक का ऑप्शन आई थिंक नहीं मिलता, यहाँ पे मिलेगा, इसको आप इनेबल कर सकते हो। और यहाँ पे आपको जो है स्वाइप टू स्क्रीनशॉट का भी ऑप्शन मिलेगा एंड अपडेटर है जिसके थ्रू आप जो है ओटी अपडेट्स को चेकआउट कर सकते हो। रोम के अंदर जो डिवाइस आपका वो आपको सर्टिफाइड मिल जाता है। वैसे ही वाइड वन एल वन भी आपको मिलेगा, गूगल फोटोज में स्पूफिंग भी रहेगी। और यहाँ पे आपको ये मैक्सिमम चार्जिंग स्पीड मिल जाती है 33 वॉट से, तो मैक्स चार्जिंग स्पीड मिल जाएगी, कोई मेजर इश्यूज नहीं आने वाले। और ये बैटरी कंजप्शन है नॉर्मल यूसेज में अराउंड 8 टू 9% पर आवर के आसपास। और ये मेरा कंजप्शन है भाई थोड़ा 2-3 दिन यूज करने के बाद। वैसे मैंने इसको जो है एज अ प्राइमरी डिवाइस तो नहीं यूज किया, बट यहाँ पे जो एक्टिव ट्रेन है इसमें थोड़ा सा मिक्स्ड कंजप्शन रही मेरी और ये कुछ मैक्सिमम गया। और ये आपको गीकबेंच 6 के स्कोर्स मिलेंगे। बाकी वाई जो आपका सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ है यहाँ पे आपका सीपीयू बिल्कुल भी थ्रॉटल नहीं करता। और फाइव लाख फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास आपको एन टू टू बेंचमार्क के अंदर स्कोर्स मिल जाते हैं और वाइल्ड लाइफ टेस्ट के स्कोर्स आपके सामने हैं। तो जो बीजीएमआई का एक्सपीरियंस है भाई वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। 60 एफपीएस के अंदर भाई जो परफॉर्मेंस है ना वो काफी कमाल की हो चुकी है। और यहाँ पे ना इस बार आपको क्लोज रेंज के अंदर भी कोई मेजर एफपीएस ड्रॉप देखने को नहीं मिलेंगे। और एक चीज और यहाँ पे बेटर आपको मिलती है वो है रिस्पॉन्सिवनेस। तो रिस्पॉन्सिवनेस काफी अच्छी है। बट हाँ एक इशू मैं आपको और बता देता हूं, अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हो ना देन आपको जो रिस्पॉन्सिवनेस है, जो आपके टच का रिस्पॉन्स है ना वो काफी जो है थोड़ा स्लो फील हो सकता है। बट अगर आप नॉर्मली खेलोगे बिना स्क्रीन रिकॉर्डिंग के देन आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। क्लोज रेंज में जो टच रिस्पॉन्स वगैरह है वो काफी अच्छा है, एफपीएस काफी अच्छे आ रहे थे। और मैक्स टेम्परेचर मेरा गया विद स्क्रीन रिकॉर्डिंग 38-39 डिग्री के आसपास एंड येलो सर्कल में मैंने ट्राई किया तो परफॉर्मेंस भाई क्लोज रेंज के अंदर आप क्लियरली चेक कर सकते हो, आपको कहीं भी मेजर एफपीएस ड्रॉप नहीं देखने को मिलेंगे। That's all for this video. Please video को लाइक कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के।